नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो गोदनामे के बारे में है। अगर आपने कोई बच्चा गोद लिया है और उसको पंजीकृत करवाना चाहते हो, गोदनामा बनवाना चाहते हो, तो उस बारे में इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। यानी कि इसका कंप्लीट प्रोसेस क्या होता है, डॉक्यूमेंट क्या क्या लगाने होते हैं, इसकी फीस कितनी लगती है, तहसील कार्यालय में आप जाओगे तो किन किन को प्रेजेंट होना होता है और तहसील में आपसे क्या क्या जानकारी पूछी जाती है, इस बारे में इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर आप गोदनामा बनवाना चाहते हो तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखना। तो सबसे पहले हम देखते हैं डॉक्यूमेंट के बारे में, इसमें डॉक्यूमेंट क्या क्या लगते हैं। तो जब भी आप गोदनामा बनवाते हो तो उसके लिए जो जरूरी डॉक्यूमेंट है वो दोनों तरफ से जो पेरेंट्स हैं, माता पिता है, यानी कि जो गोद देने वाले माता पिता है, उन दोनों की दो दो आईडी लगेगी, आईडी और रेजिडेंट प्रूफ लगेंगे। और जो बच्चा गोद दे रहे हैं उसका बर्थ सर्टिफिकेट और अगर उनका आधार कार्ड बना हुआ है तो वो आधार कार्ड भी चाहिए। और उनके पहले से कितने बच्चे हैं उनके आधार कार्ड और बर्थ सर्टिफिकेट चाहिए, ठीक है। तो ये चाहिए फर्स्ट पार्टी के डॉक्यूमेंट। और जो गोद ले रहे हैं सेकंड पार्टी, जो माता पिता गोद ले रहे हैं बच्चे को, उनके दो दो डॉक्यूमेंट चाहिए, आईडी प्रूफ और रेजिडेंट प्रूफ। अगर उनके पहले से कोई बच्चे हैं तो उनका बर्थ सर्टिफिकेट और आधार कार्ड भी साथ में लगाना है। तो ये डॉक्यूमेंट दोनों तरफ से लगेंगे। इसके अलावा आपको दो विटनेस की जरूरत होती है। जब भी आप गोदनामा रजिस्टर करवा रहे हो आपके पास दो विटनेस होने चाहिए। जो भी आपके जानकार हैं वो दो विटनेस आप ले सकते हो। अगर आपके नंबरदार जानकार है तो नंबरदार को भी आपको साथ में ले जाना है तहसील कार्यालय में। आपको अगर साथ में नंबरदार जाते हैं तो सबसे बढ़िया है, उनके डॉक्यूमेंट आपको साथ में लगाने हैं। अगर नंबरदार साथ में नहीं जा पा रहे हैं किसी कारण से तो नंबरदार को सबसे पहले आपको इन्फॉर्म करना है कि हम गोदनामा रजिस्टर करवाने के लिए कार्यालय में जा रहे हैं। तो इसके बारे में कार्यालय से कॉल के द्वारा या किसी भी तरह से कंफर्म किया जाता है कि आपके रेजिडेंसी के बारे में और आपके बारे में जानकारी प्राप्त की जाती है नंबरदार से। तो नंबरदार को आपको इन्फॉर्म कर देना है पहले कि हम गोदनामा रजिस्टर्ड करवाने जा रहे हैं, ठीक है। तो अगर कंफर्मेशन वगैरह की जाए तो आप, आपको इसके बारे में कंफर्मेशन कॉल वगैरह वो आ सकती है, या फिर आप नंबरदार को अपने साथ ले सकते हैं, ठीक है। तो आपके पास दो विटनेस है, उन विटनेस के भी दो दो आईडी होनी चाहिए, उनकी आईडी और रेजिडेंट प्रूफ आपके पास होना चाहिए। तो ये डॉक्यूमेंट लगाने हैं आपको, दोनों तरफ से माता पिता के डॉक्यूमेंट, उनके बच्चे हैं उनके डॉक्यूमेंट और नंबरदार वगैरह है उनके डॉक्यूमेंट, विटनेस वगैरह के डॉक्यूमेंट आपको साथ में होने चाहिए। इसके बाद इसकी अडॉप्शन डीड टाइप करवानी होती है आपको, गोदनामा टाइप करवाना होता है। तहसील कार्यालय में जाकर के गोदनामा टाइप करवाना है। जब भी आप गोदनामा टाइप कराओगे तो इसमें आपको फर्स्ट पार्टी और सेकंड पार्टी के बारे में कंप्लीट जानकारी मेंशन करनी होती है। फर्स्ट पार्टी में जो गोद दे रहे हैं बच्चे को, जो माता पिता गोद देना चाहते हैं वो फर्स्ट पार्टी होगी, और जो माता पिता गोद ले रहे हैं बच्चे को वो सेकंड पार्टी होगी, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आपको। इसमें कंप्लीट जानकारी होती है, उनके रेजिडेंट प्रूफ की जानकारी, आईडी की, उनके एड्रेस की पूरी जानकारी होती है, उनके कितने बच्चे हैं, शादी कब हुई थी उस बारे में कंप्लीट जानकारी होती है। और जो माता पिता गोद ले रहे हैं यानी कि सेकंड पार्टी है, उसमें उनके पहले से कितने बच्चे हैं, उनकी शादी को कितना टाइम हो चुका है, इस बारे में कंप्लीट जानकारी होती है। उनकी डेट ऑफ बर्थ के बारे में, उनकी उम्र के बारे में कंप्लीट जानकारी होती है। जो बच्चा गोद ले रहे हैं और जो माता पिता बच्चा गोद ले रहे हैं और जिस बच्चे की उम्र है उनके बीच में 21 साल का गैप होना चाहिए। जो बच्चा गोद ले रहे हैं और जो माता पिता है उनके बीच में 21 साल का गैप होना चाहिए। तो इस प्रकार से आपको अडॉप्शन डीड है वो टाइप करवा लेना है।
इसमें कंप्लीट जानकारी होती है कि हम अपनी मर्जी से बच्चे को ले रहे हैं, हमारी रजामंदगी है और बच्चे की डेट ऑफ बर्थ वगैरह के बारे में, पहले से बच्चों के बारे में कंप्लीट जानकारी होती है। एडॉप्शन डीड है, उसका प्रोफॉर्मा आपको मिल सकता है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, ब्लैंक प्रोफॉर्मा मिल जाएगा। वो उस प्रोफॉर्मे के द्वारा आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। अगर आप चाहते हो तो वो प्रोफॉर्मा डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिलेगा। प्रोफॉर्मा टाइप होने के बाद इसकी फ़ीस के बारे में बात करते हैं कि कितनी फ़ीस लगती है। तो हरियाणा स्टेट में अभी गोदनामे के लिए एडॉप्शन डीड आप जब भी इसका स्टाम्प लेते हो तो स्टाम्प आपको हज़ार रुपये का स्टाम्प लेना होता है, सौ रुपये की चलान होता है इसका, जो सरकारी फीस होती है सौ रुपये का चलान लेना होता है, यानी कि हज़ार और सौ ग्यारह सौ रुपये हो गए। इसके बाद आपका जो गोदनामा होता है वो फीड होता है, ई दिशा में आपको जाना होता है, वहाँ पे आपका गोदनामा फीड होगा, कंप्लीट जानकारी फीड की जाएगी। और जितने भी मेंबर होते हैं, यानी कि जो फर्स्ट पार्टी के माता पिता होते हैं और बच्चा होता है उनकी फ़ोटो होती है वहाँ पे, और जो सेकंड पार्टी के माता पिता होते हैं उनकी फ़ोटो होती है, और इसके अलावा जो विटनेस होते हैं साथ में उनकी फ़ोटो होती है। ठीक है, तो ये सारा काम ई दिशा कार्यालय में होगा, वहाँ पे आपका गोदनामा फीड किया जाता है, वहाँ पे आपकी फ़ीस लगती है 500 से लेकर के 700 तक लगभग यहाँ पे फीस होती है। तो ये फीस आपकी लगती है। तो यहाँ पे कुल अमाउंट हम अनुमानित अमाउंट अगर मान के चलें तो हज़ार रुपये का स्टाम्प, सौ रुपये का आपका चलान, ग्यारह सौ और साथ में आपका छः सौ सात सौ रुपये की फीस वहाँ पे होती है। तो लगभग सत्रह सौ रुपये, सोलह सौ सत्रह सौ रुपये सरकारी फीस इसमें लगती है। अगर आप कोई एडवोकेट वगैरह हायर करते हो, अगर आपने कोई वकील बनाया है तो वकील की फीस इससे अलग होती है। इसके बाद हम देखते हैं कि तहसील में जब भी आप प्रेजेंट होते हो तो प्रेजेंट होने पे आपसे वहाँ पे क्या क्या पूछा जाता है। आपको जब आपने गोदनामे का स्टाम्प वगैरह ले लिया तो उसके बाद आपको टोकन लेना होता है, अपॉइंटमेंट लेनी होती है। आपने जिस तारीख की अपॉइंटमेंट ली होती है उस दिन सभी को वहाँ पे प्रेजेंट होना होता है, जो दोनों तरफ की पार्टी है, विटनेस है, सभी को वहाँ पे प्रेजेंट होना होता है। और प्रेजेंट होने के बाद तहसील कार्यालय में आपका जो गोदनामा है वो या तो तहसीलदार के पास रजिस्टर्ड होगा या एसडीएम साहब के पास रजिस्टर्ड होगा। तो रजिस्ट्रार के सामने पेश होना है सभी को। वहाँ पे आपसे क्या क्या पूछा जाता है तो वहाँ पे दोनों पार्टियों से पूछा जाता है कि जो बच्चा आप ले रहे हो वो अपनी मर्जी से ले रहे हो, रजामंदगी है दोनों तरफ से, उसके बारे में पूछा जाता है। रेजिडेंट के प्रूफ के बारे में वहाँ पे जानकारी चेक की जाती है, आईडी चेक की जाती है और नंबरदार वगैरह से वेरीफाई किया जाता है, उनके उनके रेजिडेंसी के बारे में वेरीफाई किया जाता है। इसके अलावा उनके पहले से कितने बच्चे हैं और बच्चे को क्यों गोद देना चाहते हैं उसके बारे में पूछा जाता है। बच्चा क्यों लेना चाहते हैं, लेने वाली पार्टी उनसे पूछा जाता है कि आप बच्चा क्यों लेना चाहते हो, उसके पीछे क्या रीज़न है, उनके पहले से बच्चा है या नहीं, कितने बच्चे हैं, उसके बारे में सारी पूछताछ की जाती है। तो इस प्रकार से कंप्लीट जानकारी पूछी जाती है। उनकी शादी को कितना टाइम हो चुका है इसके बारे में जानकारी पूछी जाती है। तो इस प्रकार से सिंपल सिंपल आपसे आपके बारे में जानकारी पूछी जाती है कि आपकी मैरिज को कितना टाइम हो चुका है, बच्चा गोद क्यों लेना चाहते हो, अगर आप कोई लड़की ले रहे हो, लड़का ले रहे हो, उसकी एज कितनी है, आपके रिलेशन क्या है, आप जिनसे बच्चा ले रहे हो उनके साथ रिलेशन क्या है। तो इस प्रकार से कंप्लीट जानकारी वहाँ से आपसे डिस्कस की जाती है, आपसे ये सारी जानकारी पूछी जाती है।
ये सारी जानकारी पूछने के बाद वो मार्क कर देंगे फाइल को। फाइल मार्क करने के बाद आपकी फ़ोटो वगैरह होती है। फ़ोटो वगैरह होने के बाद वहाँ से कंप्लीट आपका जो गोदनामा वो फीड हो जाता है और उसके बाद फिर से आपकी फाइल है वो तहसील कार्यालय में आती है। वहाँ पे आने के बाद फाइनल वहाँ पे जो रजिस्ट्रार होते हैं वो उस पर साइन कर देते हैं, साइन करके स्टाम्प वगैरह लगा देते हैं और आपका गोदनामा है वो कंप्लीट हो जाता है। तो ये कंप्लीट प्रोसेस होता है गोदनामे का, मैंने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस किया है। इसमें डॉक्यूमेंट के बारे में, फीस के बारे में और कौन कौन मेंबर जा सकते हैं उनके बारे में मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है। गोदनामा कैसे टाइप कराना है तो वो मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है। और एक बात आपको ध्यान रखना है, जब भी आप गोदनामे पे साइन वगैरह करवाते हो तो साइन आपको ब्लैक पेन से करना है, यानी कि ब्लैक इंक वाला जो पेन है उससे आपको साइन करना है। कई तहसील कार्यालय में ब्लू पेन को नहीं मानते हैं, वैसे ब्लू से भी कर सकते हो, ब्लैक से भी कर सकते हो, लेकिन कई जगह पे कई तहसील कार्यालय में ब्लैक पेन को ही मानते हैं, तो ब्लैक पेन से आपको सभी साइन करने हैं। दोनों तरफ से जो पार्टी होती है उनको ब्लैक पेन से साइन करने होते हैं, विटनेस के साइन करने होते हैं और सभी की फोटो होती है। तो ये सारा प्रोसेस है गोदनामे का। मैंने फीस के बारे में बताया है, डॉक्यूमेंट के बारे में बताया है, किस किस को प्रेजेंट होना होता है, तहसील कार्यालय में आपसे क्या क्या पूछा जाता है उसके बारे में डिटेल में आपको आपके साथ जानकारी शेयर की है। उम्मीद करता हूँ कि आपको इससे काफ़ी हेल्प मिली होगी। तो इस प्रकार से मैंने यहाँ पे कंप्लीट जानकारी आपके साथ शेयर की है गोदनामे के बारे में। गोदनामे में क्या क्या डॉक्यूमेंट लगती हैं, गोदनामे की जो डीड है, एडॉप्शन डीड है, वो कैसे टाइप करवानी है आपको, उसमें फीस कितनी लगती है, तहसील में आपसे क्या क्या पूछा जाता है, कितने मेंबर्स की जरूरत होती है, सारे टॉपिक्स हमने कवर किए हैं। उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको काफ़ी हेल्प मिली होगी। अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिली है तो इस वीडियो को आप लाइक जरूर कर दीजिए और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप शेयर जरूर कीजिए अपने उन दोस्तों के साथ जो एडॉप्शन वगैरह करना चाहते हैं, गोदनामे की जानकारी चाहते हैं, उनके साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए ताकि लोगों को इससे जानकारी मिल सके। इसको शेयर कर दीजिए और इस प्रकार की अधिक जानकारी के लिए आप हमारी website W W W dot E digital Pathshala dot com जरूर विजिट कीजिए। साइट में कई प्रकार की आपको जानकारी मिलेगी, साइट जरूर विजिट करना। साइट का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।